नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल garud dharmarth पर। दोस्तों, अगर आप भी अपनी लाइफ में कुछ नया सीखने की चाह रखते हैं तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, guru purnima kab hai, guru purnima में क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए, गुरु किसे बनाना चाहिए और किसे नहीं, गुरु का महत्व क्या है, पूजा कैसे करें, मुहूर्त क्या है, जानिए सब कुछ इस वीडियो में। दोस्तों, यदि बलवान बनना है तो गुरु जीवन में अति आवश्यक है। गुरु माता पिता से सर्वश्रेष्ठ है, माता पिता से भी बढ़कर माना जाता है, ईश्वर से भी बढ़कर गुरु को माना गया है। गुरु नहीं तो कुछ भी नहीं। गुरु का होना उतना ही जीवन में जरूरी है जितना पाने के लिए जल पवित्र, गंगा जल से भी पवित्र होता है। गुरु का जीवन में होना, पालन पोषण करने वाली मां, शिशु को दूध पिलाने वाली मां से भी बढ़कर गुरु को माना जाता है। अक्सर अपने मुकेश अंबानी जी की शादी पार्टी समारोह में गुरुओं को आते हुए देखा होगा। मुकेश अंबानी भी गुरुओं का आदर सम्मान करते हैं, उनका नतमस्तक प्रणाम करते हैं। मुकेश अंबानी के गुरु हैं रमेश भाई ओझा। अमीर गरीब, चाहे कितना भी पैसे वाला क्यों ना, यदि जीवन में गुरु ना हो तो वह मात्र कंकर के समान माना जाता है। गुरु आप अपने माता पिता को भी मान सकते हैं। बड़े भाई, मौसी, चाचा, ताऊ, ताई, पंडित, महात्मा, आर्षि मुनि, आप किसी को भी अपना गुरु बना सकते हैं। गुरु जो होता है भटके को राह देता है, कामयाबी की सीढ़ी चढ़ाता है, प्यासे को पानी देने वाला जिस प्रकार महान है, उसी प्रकार गुरु सर्वश्रेष्ठ और महान है। देखिए, सनातन धर्म हर साल आषाढ़ मास की शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा को guru purnima मनाई जाती है। ये दिन पूर्णिमा का जो दिन होता है विशेष होता है, स्नान दान की तिथि। लेकिन आज आषाढ़ मास की पूर्णिमा को हम गुरुओं को समर्पित करते हैं। आज के दिन गुरुओं का आशीर्वाद लेना बहुत ही शुभ माना जाता है। ये आशीर्वाद कोई मामूली नहीं होता। साक्षात समझ लेना आपके भगवान ने आपके सर पर, मस्तक पर हाथ रख दिया, आशीर्वाद दे दिया। धार्मिक जो मान्यता है, इसी दिन वेद व्यास जी का जन्म हुआ था, इसीलिए इस पूर्णिमा को व्यास पूर्णिमा भी हम कहते हैं। व्यासा जी के उत्सव के रूप में भी इस पूर्णिमा को मनाया जाता है। तो इस साल पंचांग के मुताबिक guru purnima हम किस दिन मना रहे हैं, guru purnima की जो सही तारीख है, तिथि कब से कब तक है, जो शुभ मुहूर्त है और महत्व क्या है, ये सभी जानकारियां इस एक वीडियो में आपको प्राप्त होने जा रही हैं। तो संपूर्ण जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देख लीजिए। सबसे पहले guru purnima इस साल हम कब मना रहे हैं, तिथि कब से कब तक है। देखिए, इस साल आषाढ़ मास की जो पूर्णिमा है की तिथि प्रारंभ हो जाएगी 20 जुलाई को शाम पाँच बजकर उनसठ मिनट पर, जो कि समाप्त होगी अगले दिन 21 जुलाई को दोपहर में तीन बजकर छियालीस मिनट पर। तो ऐसे में हिंदू धर्म में उदया तिथि में हम व्रत और त्योहार मनाते हैं, इसीलिए इस वर्ष guru purnima 21 जुलाई को मनाई जाएगी। guru purnima के दिन इस बार सर्वार्थ सिद्ध योग का भी निर्माण हो रहा है।
तो सर्वार्थ सिद्धि योग में यदि आप अपने गुरु की पूजा आराधना देवताओं के साथ करते हैं, आपके जीवन कभी भी किसी प्रकार का संकट नहीं आता। गुरु का आशीर्वाद सदैव बना रहता है। तो आज जो guru purnima की जो पूजा विधि होगी वो क्या होगी, हम सब इस वीडियो में बताएंगे। तो वीडियो बहुत ही खूबसूरत है। अधूरा ज्ञान सदैव बुरा ही होता है। गुरु जब कोई ज्ञान देता है, शिष्य को ले लेना चाहिए, इसमें आपका ही फायदा ही फायदा है। साथ में हम ये भी बताएंगे कि guru purnima के दिन वह ऐसी क्या चीज है जिसे खाने से गुरुओं का आशीर्वाद तो मिलता ही मिलता है। साथ ही साथ श्री हरि भगवान विष्णु माता लक्ष्मी दोनों हाथों से धन की वर्षा करती है। देखिए, अन्य पूर्णिमा व्रत की तरह guru purnima के दिन हमें सुबह जल्दी उठना चाहिए। स्नान आदि से निवृत्त होकर स्वच्छ वस्त्र पहनने चाहिए। इसके पश्चात में आप एक छोटी सी चौकी या पाटा लगा करके उस पे लाल या पीले वस्त्र बिछाए और भगवान श्री हरि विष्णु का ध्यान करके अपनी पूजा को प्रारंभ करें। आज की जो पूजा होती है, देखिए, हम भगवान श्री विष्णु और माता लक्ष्मी का पूजन करते हैं और पूर्णिमा की भगवान शिव का, भोलेनाथ का पूजन, उनका अभिषेक बहुत ही फलदायी होता है। तो आप जिनको भी अपना आराध्य इष्ट मानते हैं, आप उनका पूजन कर सकते हैं। यह आप दोनों के विधान के साथ पूजन करें। तो आप भगवान विष्णु की प्रतिमा का पंचामृत से अभिषेक कर रहे हैं तो उसी प्रकार से भगवान शिव का अभिषेक कराएं पंचामृत से। उसके पश्चात में विधि विधान के साथ दोनों की प्रिय जो वस्तुएं हैं अर्पित करें। जैसे कि यदि आप भगवान विष्णु का पूजन कर रहे तो उन्हें हल्दी, अक्षत, पीले फल, पीले फूल, नैवेद्य अर्पित करें। और यदि आप भगवान शिव का पूजन कर रहे हैं तो उनका अभिषेक पंचामृत से करें। उसके पश्चात में उन्हें सफेद फूल प्रिय है तो सफेद फूल अर्पित करें, सफेद चंदन अर्पित करें, आग के फूल, धतूरे अर्पित करें, भांग अर्पित करें। तो इस प्रकार बेलपत्र अर्पित करें। भगवान शिव की जो प्रिय चीजें हैं आज के दिन उन्हें अर्पित करने से बहुत ही शुभ फल मिलता है। तो इस प्रकार से दोनों देवताओं का आपने पूजन करना। इसके पश्चात में आपको विधि विधान के साथ बल्कि पूजन में दीपक, शुद्ध घी का दीपक आज जरूर प्रज्वलित करें। माता लक्ष्मी के निमित्त भी आपको दीपक जरूर प्रज्वलित करना है। आगे मैं पूरे विधान के साथ पूजा विधि शेयर करूंगा guru purnima की। इसके पश्चात में आपने देवताओं का पूजन कर लिया। अब आज के दिन में विशेष पूजन अपने गुरुओं का भी करना है। तो गुरु का पूजन भी हम इसी प्रकार से करते हैं। जैसे देवताओं का पूजन आपने करना होता है तो गुरुओं का भी पंचो उपचार पूजन करने में हम उन पर अक्षत अर्पित करते हैं, उन पर भी पुष्प अर्पित करते हैं, उनके चरणों में उनको हम वस्त्र भेंट करते हैं, उनको हम भोग में, मतलब उनको हम मिष्ठान उपहार स्वरूप अर्पित करते हैं। तो इस प्रकार से गुरु की पूजा भी हम उनकी आरती कर संपन्न करते हैं। उसके पश्चात में उनके चरण स्पर्श कर आज गुरुओं का आशीर्वाद लेना बहुत ज्यादा महत्व रखता है। देखिए, भगवान का पूजन तो हम हर रोज करते हैं, लेकिन साल में ऐसी पूर्णिमा बनाई गई है जिसमें गुरुओं का यदि आप साल नहीं भी कर पाए तो आज के दिन तो उनका ध्यान जरूर करें।
उनका स्मरण जरूर करें, उनसे बात करें, उनसे मिलकर उनका आशीर्वाद लें। आपका गुरु यदि बाहर विदेश में है या आपसे दूर है तो आप फोन पर बात करके आदर प्रणाम करें, मन ही मन उनकी पूजा करें। गुरुओं के आशीर्वाद से हमारे जीवन में जो भी नकारात्मकता होती है हट जाती है। हमें हर कार्य में उनके आशीर्वाद से सफलता मिलती है, सुख शांति जीवन में बनी रहती है। तो इस प्रकार से आपको आज का पूजन करना है। पूर्णिमा की तिथि तो सुबह स्नान दान ब्रह्मा मुहूर्त में आपको जरूर कर लेना है। दान में आप जो भी चाहे, अन्न का दान, वस्त्र का दान, पैसों का दान, जो दान करना चाहे guru पूर्णिमा के तिथि में भी जरूरतमंदों को, गरीबों को जरूर दान करें। देखिए, गुरु माता पिता भी आपके गुरु ही है, प्रथम गुरु है। तो आज के दिन माता पिता का पूजन, उनका आदर करना, घर में सभी बड़े बुजुर्गों का आदर सत्कार करना, उनका आशीर्वाद लेना बहुत ज्यादा महत्व रखता है। तो इस विधान guru पूर्णिमा आप भगवान देवताओं के साथ साथ अपने गुरु का, अपने माता पिता का पूजन, उनका आशीर्वाद जरूर ग्रहण करें। दोस्तों, ऐसे में guru पूर्णिमा के दिन ये एक चीज जरूर खा लेनी चाहिए, इससे आपको धन की प्राप्ति होगी, सुख समृद्धि, ऐश्वर्य सब कुछ प्राप्त हो जाता है। guru पूर्णिमा के दिन ये एक चीज जरूर खा लेनी चाहिए। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके इस बेल आइकॉन को जरूर दबाएगा और वीडियो को guru पूर्णिमा के दिन कमेंट में अपनी राशि जरूर डाल दीजिएगा। यदि हमारे पास कोई उपाय होगा तो वह आकर हम आपके कमेंट के रिप्लाई में बता देंगे। दोस्तों, guru पूर्णिमा के दिन एक तुलसी का पत्ता खाना अत्यंत लाभकारी माना गया है। नियमित रूप से सुबह के समय तुलसी का पत्ता खाने से जो बढ़ी से बढ़ी तीर्थ यात्रा से पुण्य प्राप्त होता है, हवन, पूजा पाठ तथा दान करने से पुण्य मिलता है। मात्र सुबह के समय दो तीन तुलसी के पत्ते खाने से वो प्राप्त। दोस्तों, वैज्ञानिक तौर से भी तुलसी का पत्ता कई गुणों से भरपूर माना जाता है। वैज्ञानिक भी इसे एक चमत्कारी पौधा मानते हैं। तुलसी के पत्ते खाने से न केवल कैंसर का रोग खत्म हो जाता है, बल्कि पेट की बीमारी धीरे धीरे खत्म होने लगती है, आंखों की रोशनी बा जाती है, दिल के लिए होता है फायदेमंद। त्वचा में निखार लाने के लिए तुलसी का पत्ता जरूर खाना चाहिए। तनाव को कम करने में बहुत ही मददगार साबित होता है। तुलसी का पत्ता सर्दी को दूर करने के लिए नियमित तुलसी का पत्ता खाना चाहिए। कई बीमारियां की खुशबू से ही दूर भाग जाती है, इसलिए लोग अपने घरों में Tulsi puja तथा तुलसी का पौधा लगाते हैं। तुलसी की खुशबू से मात्र कई भयानक जहरीले कीड़े मकोड़े अपने आप मर जाते हैं और घर से कोसों दूर रहते हैं। लेकिन दोस्तों, याद रहे, जब आप तुलसी का पत्ता खाएं तो दांतों से चबाए नहीं, उसे निगल जाए। तुलसी का पत्ता खाने से व्यक्ति के अंदर सकारात्मकता का वास हो जाता है। इससे माता लक्ष्मी के साथ साथ विष्णु भगवान की कृपा भी घर पर बनी रहती है।
दोस्तों की रात को सोते समय 20 जुलाई की रात में तांबे के लोटे वाले जल में थोड़ा सा गंगा जल भरकर जरूर रखे और पूरी रात भर अपने सिरहाने के पास रखे। और सुबह के समय यानी 21 जुलाई को guru पूर्णिमा की सुबह सुबह इस जल को अपने वस्त्रों पर इसके छींटे मारे और फिर जल को पी ले। नियमित ऐसा करें। भगवान कृष्ण कहते हैं, guru पूर्णिमा के दिन जो मनुष्य ऐसा कर लेता है उसे युगों युगों की प्राप्ति हो जाती है, कई सुख प्राप्त कर लेता है। ऐसा व्यक्ति धन दौलत सुख संपत्ति से लक्ष्मी की कृपा से रंक से राजा बन जाता है। दोस्तों, जल जिसे अमृत तथा गंगा जल कहा जाता है, हमारे ऋषि मुनि जब किसी पर अच्छी दृष्टि डालते थे तब वे गंगा जल का प्रयोग किया करते थे। गंगा जल का छिड़काव कई दिव्य शक्तियों से भरा होता है। शिवा पुराण में भी बताया गया है कि नियमित कपड़ों पर गंगा जल का छिड़काव करने से तथा सुबह के समय गंगा जल को पीने से व्यक्ति को मोक्ष की प्राप्ति हो जाती है और वो व्यक्ति स्वर्गलोक की प्राप्ति कर लेता है। दोस्तों, जल का महत्व पौराणिक कथाओं के अनुसार गंगा एक ऐसी नदी है जिसमें स्वयं देवी देवताओं ने स्नान किया है, इसीलिए गंगा के जल को बहुत पवित्र माना जाता है। गंगा का प्रादुर्भाव भगवान श्री कृष्णा हरि के चरणामृत से हुआ है, इसलिए गंगा को बहुत ही पवित्र माना जाता है। हरिद्वार में भगवान विष्णु के चरण कमल गंगा में ही पड़े थे। दोस्तों, गंगा नदी को पाप मोचनी और मोक्षदायिनी कहा गया है। भगीरथा के पूर्वजों को मुक्ति गंगा जल के स्पर्श से हुई थी। मान्यता है यदि मृत्यु के समय व्यक्ति के मुंह में गंगा जल डाल दिया जाए तो उसके पाप कर्म नष्ट हो जाते हैं और उसे मोक्ष की प्राप्ति हो जाती है। गंगा जल कभी अशुद्ध नहीं होता और न ही ये कभी सड़ता है। इसीलिए भगवान श्री कृष्णा ने स्वयं कहा था, जो व्यक्ति अपने पास सदैव रात को सोते समय एक तांबे के लोटे में थोड़े से जल में गंगा जल की कुछ बूंदें यदि डाल लेता है और सुबह में इसे थोड़ा बहुत भी पी लेता है तो उसे कई जन्मों जन्मों का सुख प्राप्त हो जाता है। ऐसा व्यक्ति धन रुतबे पैसे से भरा रहता है। माता लक्ष्मी की कृपा ऐसे व्यक्ति के ऊपर सदैव बरसती है। इसीलिए सुबह के समय गंगा जल जरूर पिए। ऐसे में आप नहाने के पानी में दो चार बूंदे गंगा जल डालकर यदि नहाते हैं तो आपके सभी बुरे कर्म नष्ट हो जाते हैं, सकारात्मक ऊर्जा की होती है प्राप्ति। दोस्तों, guru पूर्णिमा के दिन दूसरा है लौंग। सनातन धर्म में लौंग को बहुत पवित्र माना गया है। पूजा पाठ आदि चीजों में लौंग का विशेष महत्व है। माना जाता है कि में दुर्गा माता का वास होता है, देवी का वास होता है, लक्ष्मी का वास होता है। ऐसे में सोते समय तकिए के नीचे लौंग जरूर रखे और सुबह के समय जब आप उठे तो एक लौंग जरूर खा लें। इससे नौ देवियों की कृपा प्राप्त होती है। माता लक्ष्मी धन से मालामाल करती है, लेकिन याद रहे, लौंग दांतों से चबाए नहीं, पानी के साथ निगल जाए। दोस्तों, सुबह के समय आप चाहे कुछ करें या ना करें, परंतु नहाने के पानी में दो चार बूंदें गंगा जल की जरूर डाल लेनी चाहिए। इससे व्यक्ति को कामयाबी प्राप्त होती है। गंगा जल जब शरीर पर पड़ जाता है तब अंदर जितनी भी नकारात्मक ऊर्जा होती है वो सब खत्म होने लगती है, जिसकी वजह से हमें कामयाबी प्राप्त हो जाती है। हमारी कुंडली में जितने भी दोष होते हैं वो सब खत्म हो जाते हैं। गंगा जल की कुछ बूंदें पानी में डालकर नहाने से जो लोग शनि से पीड़ित हैं, राहु केतु से पीड़ित हैं, वो सब तुरंत खत्म होने लगता है। एक श्लोक में शनिदेव ने स्वयं कहा था, जो मनुष्य मेरे क्रोध से यदि बचना चाहता है तो वो रोज नहाने के पानी में गंगा जल जरूर डालकर स्नान करें। इससे उस व्यक्ति शनि तथा राहु केतु के दुष्ट क्रोध का सामना नहीं करना पड़ता। शनिदेव प्रसन्न हो जाते हैं। इसलिए हर पुस्तक में कहा जाता है कि गंगा जल सर्वोप्रिय है और अमृत है। इसीलिए यदि आपको जीवन में कुछ करना है तो नहाने के पानी में गंगा जल जरूर डाले। दोस्तों, मैं भी अपने नहाने के पानी में दो चार बूंदें गंगा जल की सदैव डालता हूं और मुझे इसका परिणाम सदैव अच्छा मिलता है, क्योंकि गंगा जल एक चमत्कारी शक्ति का स्वरूप है। दोस्तों, चौथा है फूल का पत्ता। यदि आप चाहे जब आप घर से बाहर निकले तो सुबह के समय भगवान के गले की माला में से या भगवान के चरणों में से एक पत्ता फूल का भगवान का आशीर्वाद समझकर जरूर खा ले, गुरुओं का आशीर्वाद समझकर खा ले। इससे स्वयं आपको ईश्वर की कृपा प्राप्त होती है। आप जो भी काम करोगे वो संपूर्ण सफल हो जाएगा। साथ ही साथ जब आप घर से बाहर निकले तो सुबह के समय दो चार दाने चावल के जरूर खा लें। इससे माता लक्ष्मी की असीम कृपा प्राप्त हो जाती है। दो आगे भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, guru पूर्णिमा के दिन या किसी भी दिन जब आप किसी अच्छे काम के लिए बाहर जाएं तो मीठा जरूर खा लेना चाहिए, लेकिन याद रहे सुबह के समय मीठा खाना सर्वोत्तम माना गया है। इससे आपके अच्छे रास्ते खुल जाते हैं और आप जो भी चाहोगे सब प्राप्त हो जाएगा। आगे भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, guru पूर्णिमा के दिन माथे पर चंदन का तिलक मनुष्य को विजय प्राप्त कराता है, इसीलिए माथे पर कोई भी तिलक जरूर लगाना चाहिए, जो कि शास्त्रों में बताया जाता है। सुबह के समय पर तिलक लगाकर जो भी व्यक्ति बाहर निकलता है उसके ऊपर सदैव ईश्वर की कृपा बनी रहती है और उसका कोई भी बाल बांका नहीं कर पाता। दोस्तों, माथे पर तिलक लगाने से कल भी आपका कुछ नहीं कर पाता। ऐसा व्यक्ति अकाल मृत्यु से बचा रहता है। दोस्तों, सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें, जय गुरुदेव, जय श्री कृष्ण। भगवान कृष्ण के लिए एक लायक तो बनता है। guru पूर्णिमा की हार्दिक शुभकामनाएं। तो यह थी आज की विशेष जानकारी। उम्मीद है यह जानकारी आपके काम आएगी। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक अवश्य कर दीजिए और रोजाना नई नई जानकारी प्राप्त करने के लिए हमारे इस चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।